हाय दोस्तों, मैं हूं Film critic Sumit Kadel. दोस्तों, बिग बॉस ख़त्म होने के बाद मैं कभी भी बिग बॉस के बारे में बात नहीं करता, मैं ट्वीट नहीं करता, ना मैं कोई वीडियो बनाता हूं दोस्तों। लेकिन आज मैं इस वीडियो को बनाने पे मजबूर हो गया हूं और ये वीडियो है sidharth shukla के ऊपर। दोस्तों, बहुत सारे विनर्स बिग बॉस में हुए, बहुत सारे कंटेस्टेंट्स बिग बॉस में फेमस हुए हैं, लेकिन बिग बॉस जीतने के बाद या बिग बॉस में फेमस होने के बाद में अपनी पॉपुलैरिटी को कायम रखना सबसे मुश्किल काम होता है और सबसे कठिन काम होता है। बिग बॉस के 13-14 साल के इतिहास में सिर्फ 4 या 5 कंटेस्टेंट ऐसे हुए हैं जिन्होंने अपने बिग बॉस की, अ, पॉपुलैरिटी को, अपने बिग बॉस के हाई को, मोमेंटम को शो के बाद भी कायम रखा। उन 4 या 5 चंद लोगों में से एक है sidharth shukla. दोस्तों, शो जीतने के बाद में लोगों को बहुत सारे, अ, म्यूजिक वीडियोस ऑफर होते हैं, फिल्म्स ऑफर होती है, शोज ऑफर होते हैं। तो अधिकतर लोग क्या करते हैं कि अपनी पॉपुलैरिटी का मिसयूज करके हर एक प्रोडक्ट, हर एक चीज़ पे हाथ दे देते हैं और, अ, अपने करियर को ख़राब कर देते हैं। sidharth shukla ने ऐसा नहीं किया। इन्होंने बहुत ही क्वालिटी वर्क किया बिग बॉस के ख़त्म होने के बाद। सिर्फ 2 गाने किए। इन्होंने अपनी पॉपुलैरिटी को मिसयूज नहीं किया। इन्होंने वही काम किया जिसमें इनको बिलीव था, जिसमें इनको भरोसा था कि हाँ, ये चीज़ जब मार्केट में आएगी तो मेरे फैंस को और न्यूट्रल ऑडियंस को पसंद आएगी। 2 गाने किए, भुला दूंगा दर्शन रावल का, जिसको अभी तक 8 करोड़ से ज़्यादा व्यूज़ मिल चुके हैं। व्यूज़ सब ऑर्गेनिक व्यूज़ है, कोई खरीदे हुए व्यूज़ नहीं है, कोई टी सीरीज़ या सोनी का काम नहीं किया है sidharth shukla ने। एक नॉर्मल लेवल है और 8 करोड़ व्यूज़ बहुत ज़्यादा होते हैं दोस्तों। इट्स ह्यूमंगस और बहुत ही खूबसूरत और बहुत ही प्यारा गाना है। इनके साथ में शहनाज गिल इस गाने में नज़र आई थी। इसके बाद इन्होंने 1-2-3 महीने का ब्रेक लिया, फिर इन्होंने किया दिल को करार आया, जो कि बहुत बड़ा चार्ट बस्टर हो चुका है and it is ruling the charts. ये गाना भी बहुत शानदार है, नेहा कक्कड़ और यसीर ने गाया है। ये भी कोई बहुत बड़े म्यूजिक लेवल का गाना नहीं है। तो he is using his experience wisely, he is using his experience in the industry in a productive way. 10 से 12 साल sidharth shukla ने इस इंडस्ट्री में काम किया है और इनको मालूम है कि मार्केट में क्या चलता है। इन्होंने पैसों के लिए या फेम के लिए हर कोई प्रोजेक्ट में हाथ नहीं दिया। बाकी लोगों ने तो बहुत सारे गाने ऐसे किए जो कि एकदम बेकार है, कोई गाने हिट नहीं हुए और उनकी पॉपुलैरिटी उस गाने की वजह से कमी हुई, ना कि बढ़ी। लेकिन sidharth shukla ने 2 काम किए, 2 गाने किए और दोनों गाने बहुत ही ज़बरदस्त हुए।
दोस्तों, बिग बॉस से निकलने के बाद भी इनकी पॉपुलैरिटी इंटैक्ट है। आज भी लोग इनको शिद्दत से चाहते हैं, इनकी फ़ैन फॉलोइंग कम नहीं हुई, उल्टा बढ़ी है। और ये चीज़ बहुत अपने आप में बड़ी बात है क्योंकि बहुत कम लोगों ने ये चीज़ हासिल किया है। बिग बॉस जीतने के बाद तो लोगों का करियर ख़त्म हो जाता है। नाम लेने में कोई फ़ायदा नहीं है, लेकिन शिल्पा शिंदे बोलिए या गौतम गुलाटी बोलिए, they earn humongous fan following during the show, but after the show their popularity went downhill. वो कायम नहीं रख पाए किसी न किसी वजह से, वो कोई ऐसा काम इंडस्ट्री में नहीं कर पाए जो कि वो डिज़र्व करते थे या जो कि उनकी पॉपुलैरिटी को जस्टिफाई करती थी। लेकिन sidharth shukla जो काम अभी कर रहे हैं, पूरी इंडस्ट्री की आंख इनके ऊपर टिकी हुई है। बहुत ही प्यारा काम कर रहे हैं, बहुत ही ह्यूमंगस इनकी फ़ैन फॉलोइंग है और क्वालिटी वाला काम कर रहे हैं। मतलब दो गाने की है, दोनों चार्ट बस्टर्स है, दोनों चल रहे हैं, दोनों सावन में लोग प्ले कर रहे हैं, ऑनलाइन प्ले कर रहे हैं। बहुत अच्छा म्यूजिक वीडियो है। अपने एक्सपीरियंस को बहुत ही खूबसूरती से sidharth shukla ने यूज़ में लिया है और पैसे पे नहीं भागे, काम के लिए नहीं भागे, वही काम लिया जो कि वो डिज़र्व करते हैं, जो कि उनके फैंस डिज़र्व करते हैं और जो कि क्वालिटी प्रोडक्ट हो। दोस्तों, मेरे हिसाब से sidharth shukla आने वाले टाइम पे बहुत सारे वेब सीरीज़ में हमें नज़र आ सकते हैं। जहाँ तक मुझे सुनने में आया है, many digital giants like Amazon, Hotstar, Netflix and all are running for Sidharth Shukla. They want to cast him in their upcoming shows. बहुत सारे अच्छे फिल्म मेकर sidharth shukla को अपने शोज़ में लेना चाहते हैं, लेकिन sidharth shukla कोई भी हड़बड़ी नहीं कर रहे हैं, ऐसा मुझे सुनने में आया है। Whenever he will make his debut, I am sure कि वो बहुत ही अच्छा स्क्रिप्ट चूज करेंगे, बहुत ही क्रेडिबल काम करेंगे और अपने फैंस को और अपने चाहने वालों को डिसअपॉइंट नहीं करेंगे। दोस्तों, शायद ही ऐसा होगा कि sidharth shukla ने जितना पॉपुलैरिटी गेन किया है, आने वाले सीजन में कोई उनको मैच कर पाए या उनकी पॉपुलैरिटी का आधा भी हासिल कर पाए। जो बाकी कंटेस्टेंट्स है या जो बाकी लोग रियलिटी शोज़ करते हैं, उनको sidharth shukla से सीखना चाहिए कि शो के जीतने के बाद अपनी पॉपुलैरिटी को कैसे कायम रखा जाता है, कैसे काम को चूज़ किया जाता है, कैसे अच्छा काम किया जाता है और अपने फैंस की सेंटिमेंट्स की कदर की जाती है। Sidharth Shukla down to earth आदमी है और अपनी फैंस की बहुत कदर करते हैं, उनको रिस्पेक्ट करते हैं। इस वजह से आज भी इनकी फ़ैन फॉलोइंग इंटैक्ट है और लोग इनको शिद्दत से मोहब्बत करते हैं। So I wish all the best to Sidharth Shukla. मैं आशा करता हूं कि आप अपने करियर में आगे भी ऐसे ही काम करते रहें, बहुत सारी ऊंचाइयां हासिल करें और उम्मीद करता हूं कि आपको हम बड़े पर्दे पे भी देखेंगे। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिएगा, इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। Signing off, Sumit Kadel. Thank you, नमस्कार।